हेलो फ्रेंड्स, आज बनाया मैंने चीज़ी वेज पिज़्ज़ा बॉम्ब। एक परफेक्ट रेसिपी है वो शाम की भूख को पूरा करने के लिए, स्पेशली बच्चों के लिए जब उन्हें कुछ अच्छा खाना है और टेस्टी भी खाना है और हमें कुछ हेल्दी भी उनको सर्व करना है। तो हेल्दी भी है, टेस्टी भी है और एक बहुत ही शानदार रेसिपी है। तो चलिए let's get started. So friends, welcome to saltoflife. आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले इसकी हम स्टफिंग तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने एक बोल लिया। यहाँ पर आप मन चाहे सब्जियाँ डाल सकते हैं, जो भी आपको बच्चों को देना है। मैंने यहाँ पे पालक नहीं यूज़ किया, पर आप इसमें पालक भी ब्लांच करके डाल सकते हैं। मार्केट में कॉर्न बहुत आ रहे हैं, आप कॉर्न भी यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे पास जो जो सब्जियाँ ईजिली अवेलेबल थी मैंने वो डाल दिया। मैंने बारीक कटे हुए गाजर डाला, प्याज, थोड़ा लहसुन डाला इसमें बारीक काट के, धनिया पत्ती अच्छे से डाला, शिमला मिर्च डाल दिया एक बिल्कुल बारीक काट के, और फिर उसमें डाल दिया ढेर सारा चीज़। तो आप चीज़ की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने तीन से चार क्यूब्स प्रोसेस चीज़ जो होती है उसे ग्रेट करके इसमें डाल दिया। उसके बाद इसमें सीजनिंग के लिए आपके पास चिली फ्लेक्स एंड ऑरिगेनो तो मेरे ख्याल से सभी के आजकल रहता है। तो चिली फ्लेक्स एंड ऑरिगेनो के अलावा मैंने इसमें डाल दिया एक चम्मच के लगभग मिक्स्ड हर्ब्स, और मेरे पास थोड़ी पिज़्ज़ा सीजनिंग थी तो वो भी मैंने डाल दिया। आपके पास हो तो ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, वरना आप चिली फ्लेक्स एंड ऑरिगेनो सिर्फ डाल सकते हैं। थोड़ा सा डाला नमक, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और अच्छे से क्वांटिटी में डाल देंगे मेयो। मेयोनीज़ आप डाल देंगे इसमें और अच्छे से मिक्स करके मैंने थोड़ा सा मसाले को टेस्ट किया ताकि नमक वगैरह सब सही प्रपोर्शन में हो। अब लगाते हैं अपना डो। तो उसके लिए परात में मैंने डेढ़ कप लिया गेहूं का आटा। अब यहाँ पे आप गेहूं के आटे के साथ साथ आधा गेहूं और आधा मैदा ले सकते हैं, पर इसे हम हेल्दी बनाना है तो हम इसे गेहूं के आटे से ही बनाएंगे। उसमें मैंने डाल दिया हाफ चप हाफ टी स्पून के लगभग नमक, और उसके बाद मैंने डाला इसमें हाफ से भी कम वन फोर्थ टी स्पून के लगभग मैंने इसमें डाला बेकिंग पाउडर। तो ये ज़रूर डालिएगा, आपके पास बेकिंग पाउडर नहीं है तो आप दो चुटकी इसमें बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। उसमें भी डाला मैंने थोड़ा सा पिज़्ज़ा सीजनिंग और थोड़ा सा ऑरिगेनो। इससे ना ये एक बार ज़रूर डालिएगा, इससे ना डो का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। थोड़ा लाल मिर्च पाउडर डाला, मिक्स किया और पानी डाल के इसका गूँथना हम चालू करेंगे। यहाँ पर मुझे याद आया कि मैंने एक बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट यहाँ मिस कर दिया था, तो वो मैंने डाल दिया जो मैं आपको वीडियो में नहीं दिखा सक रही हूँ, और वो है आधा कप फ्रेश कर्ड। तो डेढ़ कप के हिसाब से मैंने इसमें आधा कप दही डाला, जो कि फ्रेश होना चाहिए, खट्टा नहीं होना चाहिए। और फिर हम इसका एक आटा तैयार कर लेते हैं गूँथ के, जो कि बिल्कुल एक नॉर्मल रोटी का आटा जैसे हम तैयार करते हैं ना, बिल्कुल वैसा होना चाहिए। उसके बाद इसे हम ढककर दस मिनट के लिए डो को रेस्ट करने रख देते हैं। दस मिनट के बाद छोटी-छोटी लोई लेंगे। अगर आप थोड़ी बड़ी लोई ले रहे हो या छोटी भी ले रहे हो, याद रखेंगे कि इसे अच्छा पतला बेलना है, नहीं तो फिर ये बहुत कच्चा लगेगा खाने में। अच्छा पतला देखिए इस तरीके से बेल लेंगे बिल्कुल। सेंटर में देखिए इस तरीके से पिज़्ज़ा पास्ता सॉस तो आपके पास होगा, नहीं तो आप टमाटो केचप भी लगा सकते हैं, वो लगा लेंगे और स्टफिंग डालेंगे। स्टफिंग बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो उसके फटने का डर रहता है। और जैसे हम पर, एक स्टफ़ पराठे को जिस तरीके से इस तरीके से फोल्ड करते हैं ना, या जैसे मोमोज़ को फोल्ड करते हैं ना, बिल्कुल इस तरीके से फोल्ड करके हल्का प्रेस करेंगे।
एक तरफ मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ती लगाया, ये ऑप्शनल है, पर इसको ना वो बॉम्ब्स को देखने में वो बहुत सुंदर दिखते हैं धनिया पत्ती से। और दूसरी तरफ पानी लगा के जैसे तवे में चिपका दिया, गरम तवे में जैसे हम नान या तंदूरी रोटी सेकते हैं ना तवे पे, गैस के ऊपर बिल्कुल उस तरीके से घुमाते हुए चारों तरफ से इसे बिल्कुल अच्छे से सेक लेंगे। ये देखिए सेक के बिल्कुल रेडी हो गए हमारे चीज़ी पिज़्ज़ा बॉम्ब। देखने में इतना सुंदर और खाने में उतने ही टेस्टी। और फाइनली ऊपर से ब्रश कर देंगे घी या बटर, बटर ज़्यादा अच्छा लगेगा। और इसे गरम गरम सर्व करेंगे। ठंडा खाने में उतना मज़ा नहीं आता है, पर गरम गरम इसे आप ऐसे खाइए या सॉस के साथ सर्व कीजिए। डू ट्राई दिस recipe और पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.